हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नई वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। दोस्तों इस वीडियो में लोग बात करने वाले रेचल हेवोई फ्लिंट ट्रॉफी के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है Southern Vipers versus Central Sparks, इन दोनों Teams के बीच में। दोस्तों ये मैच आज दोपहर को तीन बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है काउंटी ग्राउंड होवे। तो दोस्तों ये वुमेंस मैच है, ऑब्वियसली इंग्लैंड डोमेस्टिक वुमेंस का ये टूर्नामेंट होता है। मैच बहुत बढ़िया जा सकता है, इसीलिए मैं आपको मैं कवर कर रहा हूँ। तो आगे बढ़ने से पहले करना क्या है, सबसे पहले आपको Telegram Channel से ज्वाइन होना है। Final Updates आपको Telegram Channel पे मिलेंगे, लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी, तो जरूर Telegram Channel से ज्वाइन हो जाना। दोस्तों पिच रिपोर्ट की अगर बात करें तो फर्स्ट मैच होगा इस सीजन में इस ग्राउंड पे, तो मेरे हिसाब से पिच फ्रेश होगी, न्यूट्रल होगी। न्यू बॉल के साथ इनिशियल हेल्प मिलेगा पेसर्स को, बट उसके बाद बैटिंग आपको अच्छी होती हुई दिख सकती है। स्पिनर्स भी आपको गेम में आते हुए दिख सकते हैं। एवरेज स्कोर करीबन मेरे हिसाब से टू हंड्रेड टू टू फिफ्टी के बीच में आप लोग मान के चल सकते हो। अगर किसी ने बहुत बढ़िया पारी खेल दी तो टू फिफ्टी प्लस बनेंगे, वरना मेरे हिसाब से टू फिफ्टी के अंदर ही स्कोर बनना चाहिए। दोस्तों बात करते हैं सेंट्रल स्पार्क्स की, तो इनके दो मैचेस हो चुके हैं, दोनों के दोनों मैचेस इन्होंने जीते हैं। और गाइस कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन मेरे हिसाब से रहेगी, यही प्लेइंग इलेवन रहेगी, इसमें मुझे नहीं लगता कोई चेंज होगा। बेंच पे और भी बहुत सारे प्लेयर्स हैं इनके पास, मे भी इनके जगह ये इनमें से कोई आपको खेलता हुआ दिखे। अगर क्लेयर बॉयकॉट आपको लोग खेलती हुई दिखेगी, इंपॉर्टेंट पिक बनेगी, because अच्छी प्लेयर है, अच्छे ऑलराउंडर है, तो थोड़ा सा देख के चलोगे। बाकी प्लेयर्स अगर कोई खेलेगा तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा Telegram Channel पर। बात करते हैं दोस्तों अब तक हुआ क्या है दो मैचेस में इस टीम की ओर से। तो अगर आप लोग देखो कि एमी जोन्स जिसने नंबर चार पे बैटिंग करी है, दोनों मैचेस में रन बनाए हैं, विकेट कीपर है, एक सौ चौदह फर्स्ट मैच में, सेकंड मैच में वन सिक्सटी थ्री रन्स। बस इस, इस प्लेयर के अलावा बाकी किसी भी प्लेयर ने रन नहीं बनाए हैं। अगर आप लोग टॉप थ्री देखोगे तो Evelyn Jones flop, Gwennan Davies flop, Mary Kelly flop, तीनों ने रन नहीं बनाए हैं। अगर थोड़ा नीचे आओगे तो मिली होम के रन नहीं बने, स्टेप बटलर के रन नहीं बने। हाँ, सारा ग्लेन ने फर्स्ट मैच में इकहत्तर की पारी जरूर खेली थी, सेकंड मैच में रन नहीं बने, बाकी किसी ने रन नहीं बनाए हैं। बट अगर आप लोग देखोगे तो टॉप थ्री में तीनों प्लेयर्स बहुत अच्छी है। एविलिन जोन्स बहुत अच्छी है, बट दोनों मैचेस में रन नहीं बने, सिलेक्शन बहुत कम है, बहुत ही बढ़िया ग्रैंड लीग पिक है। लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन ने कभी कभी गेंदबाजी करती है, बट यहाँ पे बॉलिंग नहीं करेगी। Gwennan Davies again very good differential player, अच्छी प्लेयर है, पिछला सीजन इनका ठीक रहा था, इनको ट्राई जरूर कर सकते हो। मैरी के लिए ये भी बहुत, बहुत बढ़िया प्लेयर है, पिछला सीजन इनके लिए भी ठीक रहा था, इनको भी ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग कर लेती है, बट अब तक दोनों मैचेस में बॉलिंग करी नहीं है, तो बॉलिंग से ज़्यादा उम्मीद नहीं, बट तीनों अच्छी डिफरेंशियल पिक रहेगी रोटेट करने के लिए। एमी जोन्स तो ऑब्वियसली जिस तरीके से उन्होंने रन बनाए ऑब्वियस पिक है। मिली होम को एक दो Teams में ट्राई कर सकते हो, ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूंगा। स्टेप बटलर ये बॉलिंग भी कर लेते हैं, तो उस हिसाब से इंपॉर्टेंट रहेगी इनको रोटेट करना।
Sarah Glenn is very important, Ria Fackrell is important, Emily Arlott को बॉलिंग सेक्शन में रोटेट कर सकते हो, इसी वोंग को बॉलिंग में रोटेट करना, लीज रसल ये अच्छी बॉलर, इनका सिलेक्शन भी कम है, इनको भी आप लोग ग्रैंड लीग में रोटेट कर सकते हो। बॉलिंग की बात कर लेते हैं, एमी, एमिली आर्लोट के देखोगे तो तीन मैचेस में, सॉरी दो मैचेस में तीन विकेट्स है, तो बॉलिंग अच्छी करी और विकेट्स निकाली है। इसी ओंग की बात करें, फर्स्ट मैच में पाँच विकेट थे, सेकंड मैच में जीरो विकेट है, बट इंपॉर्टेंट बॉलर रहेगी, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगी आपके लिए। लीज रसल की बात करें, फर्स्ट मैच में एक विकेट था, सेकंड मैच में एक विकेट था, दो मैचेस में दो ही विकेट है, बट ये विकेट टेकर है, बल्क में विकेट निकाल सकती, इनको ट्राई जरूर करना है। स्टेप बटलर फर्स्ट मैच में दो विकेट थे, सेकंड मैच में सिर्फ तीन ओवर गेंदबाजी करी थी, कुछ नहीं बोल सकते, हो सकता है आपको पूरे दस ओवर गेंदबाजी कर दे, वो दस ओवर तो शायद नहीं करेगी सॉरी, बट सात आठ ओवर आपको बॉलिंग कभी भी करती हुई दिख सकती है, या फिर दो तीन ओवर बॉलिंग भी करती हुई दिख सकती है, कंफर्मेशन नहीं है। अगर स्पिनर्स के लिए एक्स्ट्रा हेल्प है तो आपको ये बॉलिंग करती हुई दिखेगी। सारा ग्लेन आपको पूरे दस ओवर देगी, फर्स्ट मैच में दस ओवर में एक विकेट था, सेकंड मैच में दस ओवर में टू विकेट्स थे, प्लस ये बैटिंग भी अच्छी कर लेती, उस हिसाब से इंपॉर्टेंट है। रिया फेकरेल फर्स्ट मैच में सात ओवर में पचास रन थे, बट सेकंड मैच में नौ ओवर में थर्टी फोर रन देके चार विकेट्स थे, तो उस हिसाब से इंपॉर्टेंट है, प्लस ये बैटिंग भी कर लेती है। एवे जॉन से ओपनर है, फर्स्ट मैच में तीन ओवर गेंदबाजी करी थी, सेकंड मैच में बॉलिंग नहीं करी थी, याद रखना बहुत ही बढ़िया डिफरेंशियल पिक है, ठीक है। दोस्तों पिछले सीजन के कुछ ये स्टैट्स है, बिल्कुल चेक कर सकते हो। तो एविली जोन्स जो ओपन करती है, पिछले सीजन में छः मैचेस में 334 रन थे, सबसे ज़्यादा रन अपने टीम के लिए 66 के एवरेज से, इसी वजह से मैंने आपको बोला कि इंपॉर्टेंट पिक है। केली ने भी 54 के एवरेज से रन बनाए थे, ठीक है, दोनों टॉप ऑर्डर में खेलती है। प्लस जी डेवियस सिक्स मैचेस में वन सिक्सटी नाइन थे, ट्वेंटी एट के एवरेज से, ये भी टॉप ऑर्डर में बैटिंग करती है। तो तीनों टॉप ऑर्डर बैट्समैन से देख के चलोगे। क्लियर बॉयकॉट है, अब तक खेली नहीं है, पाँच मैचेस में 53 रन बनाए थे पिछले सीजन में, बट ये बॉलिंग भी अच्छी कर लेती है और हाईएस्ट विकेट टेकर रही थी अपने टीम के लिए, पाँच मैचेस में आठ विकेट्स निकाले थे पिछले सीजन में। पी डेवियस के खेलने के चांसेस नहीं, एमी जोन्स ने दो ही मैचेस खेले थे पिछले सीजन में, 38 बनाए थे, यहाँ पे दो मैचेस में बहुत रन बना चुकी है। सी हिल के चांसेस नहीं है। यम होम की बात करें तो इन्होंने चार मैचेस में सिर्फ 19 बनाए थे पिछले सीजन में। बॉलिंग में देखोगे तो ए पटेल ने पांच मैचेस में आठ विकेट्स निकाली थी, ये भी अगर खेलते हुए दिखे तो इंपॉर्टेंट रहेगी। बेकर जो राइट आर्म लेग ब्रेक है, शायद दो मैचेस में पिछले सीजन में चार विकेट्स निकाले थे, अच्छी स्पिनर है। जी डेवियस दो मैच में चार विकेट्स निकाले थे, ये जी डेवियस वो नहीं है, ग्वेनन डेवियस नहीं है, ये जॉर्जिया डेवियस है, ठीक है, तो अलग है। और इशी वोंग ने तीन मैचेस में तीन विकेट्स निकाले थे पिछले सीजन में, आर्लोट ने छह मैचेस में तीन विकेट्स, टी ब्रुक्स ने तीन मैचेस में दो विकेट्स और सारा ग्लेन दो मैचेस में पिछले सीजन में एक विकेट निकाला था। दोस्तों बात करते हैं साउथर्न वाइपर्स की, तो कुछ इस तरीके से मेरे हिसाब से प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन रहेगी। पिछले मैच में हुआ क्या था, पेज कॉल्फस कॉलफील्ड नहीं खेली थी और मेरे हिसाब से लॉरेन बेल नहीं खेली थी। इनके जगह पर पिछले मैच में खेला कौन था, एला मैककॉन खेली थी और एलिस मेनागॉन के मोनागन खेली थी, बट दोनों ने पिछले मैच में कुछ नहीं किया था, ठीक है, ये देख के चलोगे। एलिस मोनागन ऑलराउंडर है, बट थोड़ी सी बैटिंग थोड़ी सी बॉलिंग देती है, ठीक है, प्रॉपर ऑलराउंडर मैं नहीं बोल सकता। और एला मैकगॉन की बात करें, पिछले सीजन में ओपन कर रही थी अपनी टीम के लिए, पिछले मैच में ओपन नहीं किया था और बैटिंग कोई नहीं आई थी, नंबर तीन विकेट गिरने के बाद भी नहीं आई थी। देख के चलेंगे, अगर इस मैच में खेलती है तो मैं भी ग्रैंड लीग में रोटेट करना ज़्यादा रिकमेंड मैं नहीं करने वाला हूँ। यही प्लेइंग इलेवन, यही बैटिंग ऑर्डर मेरे हिसाब से होनी चाहिए।
बात करते हैं दोस्तों दो मैचेस में हुआ क्या है। इस टीम की ओर से भी किसी भी प्लेयर ने कंसिस्टेंटली रन नहीं बनाए हैं, अगर आप लोग डैनियल वाइट को छोड़ दो, बाकी प्लेयर्स ने रन नहीं बनाए हैं। जॉर्जी एडम्स देखो 28 रन 6 रन, बट ना इनके मैं पिछले सीजन के स्टार्ट दिखाऊंगा भैया, आप लोग बहुत इंप्रेस हो जाओगे। सिलेक्शन बहुत कम है, सिलेक्शन ठीक है, कम नहीं बोलूँगा, ठीक रहेगा इनका, बिकॉज ये ना बॉलिंग कर लेती है, उस हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। डैनियल वाइट 53 रन 64 रन, दोनों मैचेस में रन बने हैं, प्लस सेकंड मैच में नॉट आउट रही थी, रन चेस कर लिया था इन्होंने उस हिसाब से। माया बाउचियर है 21 रन 13 रन, इन्होंने भी रन नहीं बनाए इस सीजन में, बट ये बॉलिंग भी कर लेती है, इस सीजन में बॉलिंग नहीं करी है। Georgia Ellis again very good allrounder, 10 run first match में, सेकंड मैच में 45 की पारी रही थी, अच्छी बैटिंग करी थी सेकंड मैच में। Charlie Dean again very good allrounder, 32 first match में, सेकंड मैच में सिर्फ 2 रन। पेज कॉलफील्ड ये भी ऑलराउंडर है, फर्स्ट मैच में 38 बनाए थे बट बॉलिंग नहीं करी थी और सेकंड मैच में शायद ये खेली नहीं थी, ठीक है, तो यहाँ पे अगर डी नॉट प्लेयर लिखना चाहिए था, खेली नहीं थी। एमिली विंडसोर ने 15 बनाए थे फर्स्ट मैच में, तारा नॉरिस 3 बनाए थे फर्स्ट मैच में। बॉलिंग की बात कर लेते हैं तो लॉरेन बेल फर्स्ट मैच खेली थी जहाँ पे इनको एक विकेट था, सेकंड मैच ये खेली नहीं थी, हो सकता है थर्ड मैच में आपको फिर से खेलती हुई दिखे, इंपॉर्टेंट बॉलर है। शार्लेट टेलर की बात करें, फर्स्ट मैच में एक विकेट था, सेकंड मैच में 4 विकेट थे, दो मैचेस में 5 विकेट से right arm off break spin गेंदबाजी कर लेती है। तारा नॉरिस को फर्स्ट मैच में 3 विकेट थे, सेकंड मैच में कोई विकेट नहीं था, बट इंपॉर्टेंट रहेगी, लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम में अलग एंगल से आती है, विकेट निकाल सकती है। जॉर्जिया एल्विस है ऑलराउंडर है, फर्स्ट मैच में एक विकेट था, पूरे 10 ओवर गेंदबाजी करी थी, सेकंड मैच में 5 ओवर गेंदबाजी में कोई विकेट नहीं था। जॉर्जिया एडम्स फर्स्ट मैच में 3 ओवर में एक विकेट, सेकंड मैच में 4 ओवर में एक विकेट, तो विकेट्स इन्होंने निकाले हैं बट ज़्यादा गेंदबाजी नहीं करती है। चार्ली डीन फर्स्ट मैच में 2 विकेट, सेकंड मैच में 2 विकेट, तो दो मैचेस में 4 विकेट से ऑफ ब्रेक है, प्लस ये बैटिंग कर लेती है। डैनियल वाइट की बात करें, फर्स्ट मैच में एक ही ओवर डाला था, सेकंड मैच में 3 विकेट, विकेट लिए थे 7 ओवर बॉलिंग करके, तो उससे सबसे इंपॉर्टेंट रहेगी। अगर लॉरेन बेल आपको खेलती हुई दिखे तो मेरे हिसाब से डैनियल वाइट के ओवर्स कट सकते हैं, बिकॉज पिछली मैच में लॉरेन बेल नहीं खेली थी, तो Danielle White is was six bowling option, इसी वजह से 7 ओवर बॉलिंग करी थी और मेरे हिसाब से अगर यहाँ पे बेल खेलेगी तो इनके ओवर्स कट सकते हैं, बट बॉलिंग करेगी जरूर। अगर आप लोगों ने अब तक ऑब्जर्व किया तो इस टीम में भी बैटिंग थोड़ी सी वीक लग रही है, मतलब स्ट्रगल किया है बैटिंग ने बट बॉलिंग ने अच्छा किया है, ठीक है। वो सेम पिछले सेंट्रल स्पार्क्स का भी था, सेंट्रल स्पार्क्स की बैटिंग ने स्ट्रगल किया था बट सेंट्रल स्पार्क्स की बॉलिंग अच्छी रही थी, ठीक है। अब बात करते हैं पिछले सीजन की, तो मोस्ट रन देखो, जॉर्जी सॉरी जी एडम्स 7 मैचेस में 500 रन बनाए थे, 83 के एवरेज से, हाईएस्ट स्कोर 154 था, हाईएस्ट रन गेटर रही थी अपने टीम के लिए और टूर्नामेंट के लिए बहुत रन बनाए थे। इस सीजन में अब तक रन बने नहीं, ओपन करती है प्लस बॉलिंग करती है। इनके अलावा जो नेक्स्ट प्लेयर है 7 मैचेस में 183 रन है, तो डिफरेंस देखो कितना है। और टॉप रन गेटर ने 500 रन बनाए, सेकंड हाईएस्ट गेटर ने 183 बनाए, तो बहुत बड़ा डिफरेंस है। बाउचियर है 50 रन हाई स्कोर था इनका।
चार्ली डीन ने सात मैच में 180 बनाए थे, 60 हाईएस्ट स्कोर। मैकगोन जो पिछले मैच में खेली थी, पिछले सीजन में ओपन कर रही थी, सात मैचेस में 172 बनाए थे, 63 हाईएस्ट स्कोर था। डैनियल वाइट ने दो मैच में 119 बनाए थे, 66 हाईएस्ट स्कोर। विंडसोर छः मैचेस में 112 रन। पीस कॉलफील्ड सात मैच में 87 रन। सी रूट जो विकेट कीपिंग करती है, सात मैचेस में 81 रन और ए मोनागन सात मैचेस में तीन इनिंग्स में बैटिंग मिली थी, ग्यारह रन बनाए थे। मोस्ट विकेट देखो, शार्लेट टेलर पाँच मैचेस में पंद्रह विकेट्स निकाले थे पिछले सीजन में। नॉरिस ने सात मैचेस में बारह विकेट्स, स्कॉलफील्ड ने सात मैचेस में नाइन विकेट्स और सी डीन ने सात मैचेस में नाइन विकेट्स। लॉरेन बेल जो पिछला मैच खेली नहीं थी, चार मैचेस में पिछले सीजन में सात विकेट्स निकाले थे। जी एडम्स जो ओपन करती है, सबसे ज़्यादा रन भी बनाए थे, सात मैच में सात विकेट्स थे। डैनियल वाइट ने दो मैच में एक विकेट्स, बाउचियर ने सात मैचेस में एक विकेट्स और मोनागन ने सात मैचेस में दो इनिंग्स में बॉलिंग करी थी सिर्फ और दो विकेट्स निकाले थे, ठीक है। तो दोस्तों बनाते हैं स्मॉल लीग की टीम। विकेट कीपर सेक्शन देखोगे तो एमी जोन्स ऑब्वियस पीक है, बहुत रन बनाए, इनको हम लोग स्मॉल लीग में तो लेके ही चलेंगे। इनके अलावा यहाँ पे सी रूड है, ये जस्ट विकेट कीपिंग के लिए इनको खिलाया जाता है, बैटिंग बहुत नीचे मिलती है, बिल्कुल बहुत नीचे मिलती है, तो मैं स्मॉल लीग के लिए ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा। इवन ग्रैंड लीग में भी बहुत ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा। हाँ, विकेट कीपिंग से कुछ ज़्यादा ही पॉइंट्स दे दे तो फिर वो अलग बात है, बट स्टिल आप लोग छोड़ सकते हो। जी डेवियस ये आपके लिए बढ़िया डिफरेंशियल पिक है, ओनली 1.85% सिलेक्शन है। प्लेइंग इलेवन अनाउंस होने के बाद मे बी दो परसेंट या फिर तीन परसेंट के ऊपर जाएगा, इससे ज़्यादा जाने नहीं वाला, ठीक है। तो जी डेवियस को ट्राई जरूर करना, बट बहुत सारे Teams में नहीं, एक आध दो टीम में ट्राई कर सकते हो उस टाइम पे अगर आपको लग रहा है कि एमी जोन्स फ्लॉप हो सकती है। देखो दो मैचेस में एमी जोन्स ने हंड्रेड प्लस रन बनाए, हो सकता है एमी जोन्स इस मैच में जल्दी आउट हो जाए। अगर जल्दी आउट हो जाती है नाइन्टी एट परसेंट पब्लिक लाने वाली है, प्लस फिफ्टी परसेंट पब्लिक कैप्टन करने वाली है। अगर फ्लॉप हो जाती है, उनके जगह पर जी डेवियस अगर रन बना जाती है तो आपको ग्रैंड लीग में बहुत ज़्यादा बूस्ट मिलेगा। तो एक दो Teams में एमी जोन्स को ड्रॉप करके जी डेवियस को जरूर ट्राई करना, ठीक है। चलते बैटिंग सेक्शन में, वॉइट, जी एडम्स और रिया फेकरेल तीनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तीनों बॉलिंग प्लस बैटिंग तीनों देने वाली है, तीनों को हम लोग स्मॉल लीग में लेने वाले हैं। बात आती है ग्रैंड लीग की, यम केली वन डाउन आती है, अच्छी प्लेयर है, पिछले सीजन में 54 के एवरेज से रन बनाए थे। बाउचियर है, थोड़ी बहुत बैटिंग थोड़ी बहुत बॉलिंग कर लेती है, बट इस सीजन में बॉलिंग नहीं करी है, बैटिंग थोड़ा सा नीचे करेगी, ज़्यादा रिकमेंड मैं स्मॉल लीग के लिए तो वैसे नहीं करने वाला। ग्रैंड लीग में फिर भी एक आध टीम में ट्राई कर सकते हो। विंडसर को मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा। मिली हो में एक आध टीम में रोटेट कर सकते हो। मैकगॉन ने पिछले सीजन में ओपन कर रही थी, इस सीजन में नंबर चार नंबर पाँच पे बैटिंग को आएगी, मैं भी एक आध टीम में ट्राई करना, मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा, बाकी कोई खेलेगा नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे मस्ट ग्रैंड लीग में ट्राई करने जैसे है मिली यम केली, इनके अलावा जो प्लेयर्स हैं उनको एक आध टीम में ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई कर सकते हो, बाकी मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा। चलते ऑलराउंडर सेक्शन में, एल्विस, चार्ली डीन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, दोनों को हम लोग लेके चलेंगे, एरलोट को भी और लेके चलेंगे, इन्होंने बॉलिंग अच्छी करी है और बैटिंग भी कर सकती है। इनके अलावा ग्रैंड लीग पिक बटलर है, बॉलिंग देगी प्लस बैटिंग देगी, इनको जरूर ट्राई करना। एयरलोड को ड्रॉप करके ग्रैंड लीग में बटलर को ट्राई करना। उसके अलावा एमी जोन एविलिन जोन से सॉरी ओपन करती है। पिछले सीजन के मैंने आपको स्टैट्स दिखाए, 66 के एवरेज से पिछले सीजन में रन बनाए थे। अगर देखो पिछले दोनों मैचेस में रन नहीं बने, हो सकता है कि आज का दिन इनका अच्छा रहो रहे और ये आपको रन बनाते हुए दिख जाए। इनको जरूर ट्राई करना। सिंपली करना क्या आपको यहाँ पे एयरलोड को ड्रॉप करके एविलिन जोन्स को ट्राई कर लेना है। कुछ Teams में एयरलोड को ड्रॉप करके यस बटलर को ट्राई कर लेना है, ठीक है, बस यही आपको करना है। बाकी नीचे है मोनाघने में ज़्यादा रिकमेंड आपको करने नहीं वाला, ठीक है, ग्रैंड लीग के लिए भी नहीं। स्कॉलफील्ड खेलती तो मैं भी ट्राई कर सकते हो, टी ब्रुक्स खेलती तो इनको भी ट्राई कर सकते हो, बॉलिंग कर लेती है। और यहाँ पे बॉयकॉट, अगर बॉयकॉट खेलती है तो इनको ट्राई करना, because ये बॉलिंग अच्छी कर लेती है और ये बैटिंग भी अच्छी कर लेती है, ठीक है, उस हिसाब से। अब चलते हैं बॉलिंग सेक्शन में। सारा ग्लेन इंपॉर्टेंट है, शार्लेट टेलर इंपॉर्टेंट है, इसी वोंग इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे टी नॉरिस इंपॉर्टेंट है। चारों बॉलर्स को मैं अपनी टीम में रखने वाला हूँ। इनके अलावा देखोगे तो लीज रसल है, ये भी विकेट टेकर है, किसके जगह पे ट्राई कर सकते हो, इशी वोंग को टॉप करके लीजी रसल को ट्राई कर सकते हो, या फिर यहाँ पे आ, सारा ग्लेन तो मैं नहीं बोलूँगा, बट इसी वोंग को ड्रॉप करके लीजी रसल। ग्रैंड लीग में बस यही करना है, इसी तरीके से आपको चेंजेस करते रहने हैं। लॉरेन बेल खेलेगी तो टी नॉरिस को ड्रॉप करके लॉरेन बेल को खिला लो, बस यही आपको रोटेट करके चलना है ग्रैंड लीग में। यज बेकर खेलती है तो इंपॉर्टेंट रहेगी, इनको रोटेट जरूर करना। अनिशा पटेल खेलेगी तो इनको रोटेट करना। बाकी I don't think कोई खेलने वाला है। तो स्मॉल लीग के लिए मॉरिस लेते हैं, वो ग्रैंड लीग में आपको किस तरीके से किसे ड्रॉप करना है और किसे लेना है ये मैं आपको बता चुका हूँ। दोस्तों ये हमारी स्मॉल लीग की टीम है, बट ये कॉमन टीम है, पब्लिक यही करने वाली है, मैक्सिमम पब्लिक, और यही करना भी चाहिए। यही कुछ ग्यारह प्लेयर्स है जिन्होंने अच्छा अब तक किया हुआ है, ठीक है, इन पे ही फोकस हम लोग करेंगे। बात आती है ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन और स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन। पहले मैं आपको ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन बताऊंगा, फिर मैं आपको स्मॉल लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन बताऊंगा। तो ग्रैंड लीग में पहले चार से पाँच प्लेयर्स जिनको मस्ट आपको कैप्टन वाइस कैप्टन करना ही करना है। एमी जोन्स सबसे पहले, उसका डैनियल वॉइट, उसके बाद अगर देखोगे तो जी एल्विस, उसका सी डीन, ये चार ऑलराउंडर्स तो आपको hundred percent captain vice captain करने हैं, प्लस सारा ग्लेन, ये आपके पांच प्लेयर्स है। ये चार ऑलराउंडर्स तो है ही, प्लस सारा ग्लेन भी बैटिंग कर लेती है, एक मैच में सेवेंटी प्लस रन बना चुकी है फर्स्ट मैच में, उस हिसाब से इंपॉर्टेंट है। तो ये पांच प्लेयर्स आपको ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करने ही करने हैं, बिल्कुल मिस नहीं करने हैं। इनके अलावा डिफरेंशियल प्लेयर्स क्या है, एक तो जॉर्जिया एडम्स बॉलिंग करती जरूर है, दो मैचेस में दो विकेट से, प्लस ये बैटिंग बहुत अच्छी करती है। पिछले सीजन में 500 रन थे, 500 रन सोच सकते हो, बढ़िया बैटिंग करी थी, इनको ग्रैंड लीग में कैप्टन करना। इनके अलावा अगर देखोगे तो नीचे आओगे तो मैं बॉलिंग्स को रिकमेंड करूंगा, ठीक है, C Taylor, Ishi Wong, T Norris, तीनों को ट्राई कर सकते हो, प्लस लिज रसल, इनको भी ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। कोई भी बॉल बॉलर आके तीन से चार विकेट्स निकाल सकते हैं। मैंने आपको ऑलरेडी बताया दोनों Teams की बैटिंग वीक है, दोनों Teams की बैटिंग ने स्ट्रगल किया है, तो अगर बॉलर्स का दिन अच्छा रहा तो इनमें से बॉलर्स आपको तीन से चार विकेट्स निकालते हुए दिख सकते हैं। तीन चार बॉलर्स को भी ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर आप लोग ट्राई कर सकते हो। और एक ऑलराउंडर सेक्शन में है एवेलिन जोन्स, इनको ग्रैंड लीग में कैप्टन ट्राई करना, बढ़िया प्लेयर है, अगर अच्छी पारी आपको खेलते हुए दिखे तो जरूर ट्राई कर सकते हो। बाकी किसके जगह पे आपको किसे ट्राई करना ये आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। बैटिंग सेक्शन में किससे रोटेट करना है, किसके जगह पे, ऑलराउंडर सेक्शन में और बॉलिंग सेक्शन में आपको ये भी बता चुका हूँ। इवन मैं आपको विकेट कीपर सेक्शन में बता चुका हूँ किससे आप लोग रोटेट कर सकते हो। दोस्तों मैं आपको एक ग्रैंड लीग की टीम भी बताने वाला हूँ, ठीक है, विथ लॉजिक। उससे पहले मैं आपको स्मॉल लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन बता देता हूँ। तो एमिलिन जोन्स को ऑब्वियसली 50% पब्लिक कैप्टन करने वाली ही करना भी चाहिए और वाइस कैप्टन से मैक्सिमम पब्लिक डेनियल वाइट के साथ आएगी, करना भी चाहिए। यही दो कैप्टन वाइस कैप्टन देखो बेस्ट रह सकते हैं स्मॉल लीग के लिए, इनको करके चलो। बट मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, एमिलिन जोन्स, ठीक है, एवी जोन्स सॉरी, पिछले दोनों मैचेस में रन बनाए 114 रन, 163 रन। हो सकता है इस मैच में जल्दी आउट हो जाए। जल्दी इसका मतलब ये नहीं कि 10-15 रन ही बनाए, हो सकता है 50 रन के बीच में भी आउट होती है, 50 रन तक भी आउट होती है, फिर भी आप लोग इग्नोर कर सकते हो मिनी जीएल में, जीएल में इनको कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए, बिकॉज इनके अलावा सारा ग्लेन, जी एलविस और सी डीन, इनको भी आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो मिनी जीएल में। स्मॉल लीग में यही बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है, बट मिनी जीएल खेल रहे हो तो इन तीनों को भी आप लोग बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। अगर इनका दोनों का दिन अच्छा नहीं रहा विद बैट तो आपको ये तीनों रन भी बनाती हुई दिख सकती है, विकेट्स भी निकालती हुई दिख सकती है। तो मिनी जीएल में इन तीनों को जरूर ट्राई करना। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से मेरी ये ग्रैंड लीग की टीम है। ये लॉजिक आपको ऑलरेडी पता है, आईपीएल में हम लोगों ने बहुत यूज किया था कि जो टीम पहले बॉलिंग करेगी उनके सारे बॉलर्स को ले लो, ठीक है, उनके सारे बॉलर्स ले लो, ठीक है, और उनके ही टॉप ऑर्डर बैट्समैन ले लो। तो एवी जोन्स प्लस एमी जोन्स, ये मैंने टॉप ऑर्डर बैट्समैन ले प्लस विकेट कीपर। चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो आप लोग एवी जोन्स को इस टीम में, और किसे ड्रॉ ले सकते हो, जी डेवियस को ले सकते हो जो ओपन करेगी, ठीक है, इस तरीके से। और ओपोनेंट टीम के चार मेन प्लेयर्स ले लो, मे बी ऑलराउंडर्स में मैक्सिमम ऑलराउंडर्स लेने की कोशिश करना। तो ये चारों ऑलराउंडर्स है, मैंने चारों को ले लिया। कैप्टन वाइस कैप्टन से किसे दे सकते हो, बॉलर्स को ट्राई कर सकते हो यहाँ पे कैप्टनसी के लिए, ठीक है, तीनों बॉलर्स को ट्राई कर सकते हो कैप्टनसी के लिए। वाइस कैप्टनसी के लिए एवी जोन्स ठीक रहेगी और यहाँ पे एमी जोन्स ठीक रहेगी, इनको कर सकते हो वीसी के लिए, या फिर कैप्टनसी इन दोनों को दे सकते हो, वीसी आप लोग इन दोनों को ट्राई कर सकते हो, इन बॉलर्स को ट्राई कर सकते हो, ये कर सकते हो आप लोग। इवन आप लोग क्या कर सकते हो, कैप्टनसी अगर आप लोग यहाँ पे दे रहे हो तो बॉलिंग सेक्शन में और वीसी के लिए आप लोग यहाँ पे इन दो ऑलराउंडर्स के साथ भी जा सकते हो, ठीक है। तो ये आपका कॉल होगा कैप्टन वाइस कैप्टनसी किसे देनी है, बट मैं आपको लॉजिक बता चुका हूँ। यही लॉजिक ना आप लोग ओपोनेंट टीम के लिए ट्राई करना। अगर मान लो तो मान लेते हो कि वाइपर्स पहले बॉलिंग करती है तो वाइपर्स के बॉलर्स ले लो, वाइपर्स के टॉप थ्री बैट्समैन ले लो और फिर चार बैट्समैन ले, चार और प्लेयर्स लेने की कोशिश करना से, सेंट्रल स्पार्क्स की, ठीक है। कुछ इस तरीके से आप लोग ओपोनेंट टीम के लिए भी ट्राई कर सकते हो। आई होप दोस्तों आपको सब कुछ क्लियर हो चुका है, बहुत ही अच्छे से मैंने आपको सब कुछ क्लियर कर दिया है। स्मॉल लीग के लिए करना क्या है, ग्रैंड लीग के लिए करना क्या है, ठीक है। तो आई होप आपको अच्छा लगा वीडियो, तो वीडियो को लाइक जरूर करोगे। हाँ, Telegram Channel से ज्वाइन होना, बिकॉज फाइनल प्लेइंग इलेवन मैं आपको Telegram Channel पे अपडेट करूंगा। Telegram Channel की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, गलती कर रहे हो, जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। Thank you so much guys for watching.